वालेकुम my YouTube family, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो अभी हमारा जो सुबह है शुरुआत हो चुका है चाय के साथ। तो मैं और मेरे हस्बैंड अभी चाय पियेंगे और चाय पीने के बाद जो भी बाकी काम है वो मैं करूँगी। तो अभी मैं अपने हस्बैंड को चाय देने जा रही हूँ और अभी चाय पीने के बाद बच्चों के लिए नाश्ता बना रही हूँ। तो नाश्ते में आज मैं पूरी बनाऊँगी और रात का जो मैंने मटर बनाया था उसी के साथ हम लोग खाएंगे। तो यहाँ पर मैं पूरियाँ तल रही हूँ, एक एक के बाद पूरी तल तलूँगी और फिर उनको दे दूँगी। और देने के बाद वो लोग नाश्ता करने के बाद मेरी बेटी का आज ट्यूशन है तो मेरे हस्बैंड लेकर जाएंगे उसको, ट्यूशन चढ़ कर आएंगे। और फिर हमें हमारे जो ज़मीन है वहाँ पर भी जाना है, कुछ काम है वहाँ पर। तो यहाँ पर मैं उनके लिए नाश्ता परोस रही हूँ। तो यहाँ पर एक एक करके सबको दे रही हूँ। मैंने लास्ट में किया है नाश्ता, उन लोगों को पहले मैं दे देती हूँ क्योंकि उनका पेट भरा है तो मैं समझती हूँ मेरा भी पेट भर गया है, क्योंकि मैं बाद में खा लूँगी। तो यहाँ पर मेरी बेटी और मेरे हस्बैंड खा रहे हैं और मैं बाद में खाऊंगी क्योंकि मुझे और काम भी बाकी है मेरा। तो यहाँ पर मैं कुछ धनिया पत्ता दे रही हूँ यहाँ पर उनको टेस्ट आने के लिए। तो बस यहाँ पर मेरा बेटा जो है ना अपना नाश्ता कर रहा है और यहाँ पर मेरे हस्बैंड और बेटी कर रहे हैं और मैंने भी कर लिया है उनके खाने के बाद। और यहाँ पर हम लोग आ चुके हैं हमारा जो ज़मीन है वहाँ पर। तो यहाँ पर मिस्त्री मेरा भाई लेकर आया है क्योंकि हमारा जो घर बनाने वाले हैं हम लोग, मतलब हमारे Swapno Ki Aashiyana. तो बस हम लोग अभी घर का जो नाप है वो दे रहे हैं मिस्त्री। तो बस आप लोग दुआ कीजिएगा कि अच्छी तरह से बन जाए हमारे सपनों का आशिया। और यहाँ पर हम लोग मतलब नाप लेने के बाद हम अभी जा रहे हैं अपने घर पर। और यहाँ पर देखिए हमारे ज़मीन के पास में ये मुर्गियाँ और यहाँ पर ये एक फ्लावर जैसा है इसलिए मैंने ले लिया। तो यहाँ पर मेरे भाई और मेरे बेटे घर वापस जा रहे हैं। ये सब मेरे मायके से आया है, पीटा और लोकल एग, मतलब देसी मुर्गी का जो अंडा होता है, मम्मी ने भेजा है। और ऑरेंज ये सब भाई लेकर आया है। तो बस अभी और यहाँ पर देखिए ये भी मेरी मम्मी का गार्डन का ही है, तो मम्मी ने भेजा है हम लोगों के लिए। और यहाँ पर मैं चाय बना रही हूँ मेरे भाई और मिस्त्री उनको देने के लिए, खाने के लिए हम लोगों ने बोला था लेकिन वो लोगों ने मना कर दिया क्योंकि लेट हो जाएगा। तो बस वो लोग चाय पीकर चले जाएंगे। और चले जाने के बाद मेरी बेटी को ट्यूशन लेने हस्बैंड जाना था लेकिन लेट हो गया था, इसलिए मेरी बेटी की एक दोस्त है तो उनके उसकी पापा मेरी बेटी को लेकर आ गए थे। तो यहाँ पर मैं उनके लिए चाय रेडी करके फिर मैं अपनी खाना बनाने में लग गई थी। तो खाने में आज मैं मटन बनाऊंगी आलू के साथ। सुबह ही मेरे हस्बैंड जाकर मटन लेकर आए थे। यहाँ पर मेरी मटन करी जो है ना रेडी हो चुकी है। तो बस खाना पीना करने के बाद अभी शाम हो चुका है और मेरा बेटा यहाँ पर अपना पढ़ाई कर रहा है। बस टेबल तो है, लेकिन वो कभी कभी यूज़ करता है, अपना मर्ज़ी है उसका, तो हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये बिना टेबल से ही लिख रहा है बेड पर रख कर। और यहाँ पर लिखने के बाद मतलब उनके पापा जो है ना पानी पूरी लेकर आ गए थे, तो दोनों बच्चे शौक से खाते हैं पानी पूरी, उनको अच्छा लगता है। तो वो दोनों पानी पूरी खा रहे थे और साथ में हस्बैंड ने पूरे हफ्ते के लिए ये सब्जियां भी लेकर आ गए हैं। तो मैं उनको बोल रही थी कि आप सारे सब्जियों का दुकान उठा कर ले आए हो, तो वो बोल रहे थे कि अभी सब्जियों का मौसम है तो सब्जी ज़्यादा खाओ आप लोग। तो बस ये सारे वेराइटीज़ है, बस मटर कल लेकर आएंगे। बोल रहे थे कि अभी बैग ज़्यादा भर गया था तो इसलिए कल लेके आऊँगा, तो बाकी सब्जी लेकर आ गए। और फिर यहाँ पर हम लोगों ने चाय पिया। फिर चाय पीने के बाद और यहाँ पर देखिए ये चावल काली जीरा है, तो ये मेरे हस्बैंड बाज़ार से लेकर आए हैं और यहाँ पर मम्मी ने दिया है जो बिरन चावल है। तो बस ये था मेरा आज का वीडियो। होप कि आप सबको पसंद आया होगा। आप लोग मेरी वीडियो देखते तो हो लेकिन लाइक शेयर और सब्सक्राइब नहीं करते हो, तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मुझे सपोर्ट कीजिएगा। सपोर्ट करने से अच्छा लगता है और मोटिवेशन भी मिलता है। तो बस मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।